नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी लोगों का आज के इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग SSC GD के लिए प्रैक्टिस सेट जो कि इंग्लिश लैंग्वेज का है, इंग्लिश सब्जेक्ट का है, सॉल्व करने वाले हैं। तो इस वीडियो में आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा पूरे लास्ट तक और हमें इस वीडियो के अंत में बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा। और इसी चैनल पे SSC GD नाम से प्लेलिस्ट बना रखा हूँ, वहाँ पे सारे के सारे आपको प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे। तो उस, उस प्लेलिस्ट में जाके बाकी के भी प्रैक्टिस सेटों को आप लोग ज़रूर लगाइएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस प्रैक्टिस सेट को। पहला है, पहला प्रश्न है select the synonym of the given word. ठीक है, तो जो दिया हुआ ये वर्ड है इनकोरिजिबल, इसका सिनोनिम बताना है। ठीक है, सिनोनिम जानने से पहले हमको ये पता होना चाहिए कि ये इनकोरिजिबल का मतलब क्या होता है। ठीक है, तो क्या मतलब होता है इनकोरिजिबल का मतलब? तो इसका जो मीनिंग है वो है असंशोधनीय, मतलब जिसको ठीक न किया जा सके। ठीक है, इनकोरिजिबल का मतलब होता है जिसको ठीक न किया जा किया जा सके, जिसको सही न किया जा सके। ठीक है, तो अब यहाँ पे हम देख लेते हैं इन ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए रिलायबल होता है, रिलायबल मतलब जो सुविधाजनक हो। ठीक है, जो सुविधाजनक हो। अनअल्टरेबल मतलब, अनअल्टरेबल का मतलब होता है जिसको सही ना किया जा सके, जिसको संशोधित ना किया जा सके। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू, अनअल्टरेबल। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है select the word which means the same as the group of word given, one who studies antique things. ठीक है, ये जो लाइन लिखी है, ठीक है, इसका आपको इसका आपको क्या बताना है, मीनिंग बताना है। ठीक है, मतलब ये इसका, इसके लिए इस इन शब्दों के लिए एक जो शब्द है वो कौन सा होगा। ठीक है, one who studies antique things मतलब कि वह व्यक्ति जो एंटिक थिंग्स मतलब होता है जो प्राचीन चीज़ें होती हैं, जो रेयर टाइप की चीज़ें होती हैं, रेयर टाइप की, ठीक है, उनको बोलते हैं एंटिक। ठीक है, तो एंटिक थिंग्स की जो स्टडी करता है उसको हम क्या कहते हैं? तो यहाँ पे देखिए सोशोलॉजिस्ट का मतलब होता है समाजशास्त्री, आर्की आर्कियोलॉजिस्ट का मतलब होता है पुरातत्ववेत्ता जिसे कहते हैं। ठीक है, पुरातत्ववेत्ता बोलते हैं इसको, इनको। ठीक है, एंटिक्यूरियन जो है, जो एंटिक चीज़ों का खोज करते हैं। ठीक है, तो एंटिक्यूरियन बोलते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। Select the antonym of the given word डिसेवेल्ड, ठीक है, डिसेवेल्ड। तो यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। फिलहाल इसका जो एंटोनिम नहीं, यहाँ पे क्या होगा, सिनोनिम्स होगा, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो करेक्ट आंसर है, अनटाइडी, ठीक है। क्या है, अनटाइडी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, choose the correct meaning of the following idiom, ठीक है। इस आइडियम का करेक्ट मीनिंग बताना है। To cut both end, to cut both end मतलब कि दोनों तरफ की बात करने वाला, दोनों तरफ की बात करने वाला, उसको उसके लिए यूज़ किया जाता है टू कट बोथ एंड्स, ठीक है, मतलब दोनों तरफ का पक्ष रखने वाला, टू कट बोथ एंड, ठीक है। इसका अर्थ तो ये हुआ। अब इसके ऑप्शंस में देख लेते हैं, टू रिजेक्ट ऑल आर्गूमेंट्स, तो ये तो नहीं होगा, ठीक है, किसी भी आर्गुमेंट को रिजेक्ट कर देना, सभी रिजेक्ट, सभी आर्गूमेंट्स को रिजेक्ट कर देना, ये हो सकता है, नहीं हो सकता है। To consider the truth and untruth, ठीक है, तो सच और झूठ को दोनों को मानने वाला, तो नहीं, ये भी नहीं हो सकता। To argue against both side of an issue, ठीक है, to argue against both side of an issue, तो किसी इश्यू के दोनों ही पक्षों के खिलाफ बात करना, ठीक है, या फिर to argue in support of both side, किसी भी आ, आ, किसी भी इश्यू के दोनों साइड में बात करना, दोनों के पक्ष में बात करना, ये ऑप्शन नंबर फोर जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, to argue in support of both side, ठीक है, इस आइटम के अकॉर्डिंग। अगला प्रश्न देख लेते हैं, select the antonym of the given word. Euphoria का मतलब होता है, यूफोरिया का मतलब होता है उत्साह। क्या होता है? उत्साह होता है यूफोरिया का मतलब, ठीक है। अब यहाँ पे इसका हमें एंटोनिम बताना है, विलोम शब्द बताना है, तो उत्साह का कोई सॉन्ग से कोई मतलब नहीं है, ठीक है, उत्साह का उल्टा सॉन्ग नहीं होगा, म्यूजिक भी नहीं होगा, ठीक है। लिथर्जी, लिथर्जी हो सकता है या नहीं हो सकता है। सबसे पहले तो बताइए कि लिथर्जी का मीनिंग क्या है। तो लिथर्जी का जो मीनिंग होता है वो होता है आलस, ठीक है, ठीक है, क्या होता है? आलस होता है या निरुत्साह हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे बताइए सही आंसर क्या होगा, तो सही आंसर होगा लिथर्जी, ठीक है। यूफोरिया का जो विलोम शब्द है, एंटोनिम है, वो क्या है? लिथर्जी है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, select the word which means the same as the group of words given. तो यहाँ पे जो दिया गया है ना जी, यहाँ पे जो वर्ड्स दिए हुए हैं, तो इसमें जो करेक्ट स्पेलिंग वाला वर्ड कौन सा है, ठीक है, कलेक्ट करेक्ट स्पेलिंग वाला वर्ड यहाँ पे आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट स्पेलिंग जो है वो है वन, सब्सटीट्यूशन, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन जो है क्लियर है, करेक्ट है।
Select the antonym of the given word. Awkward, ठीक है, आप लोगों ने कई बार सुना भी होगा ऑकवर्ड। तो ऑकवर्ड का मतलब होता है अजीब, ठीक है, क्या होता है? अजीब होता है। तो इसका अब हमको बताना है एंटोनिम। मैचलेस, अजीब से कोई वास्ता है इसका? नहीं है। कन्वीनियंट और प्रॉब्लमेटिक, डिफ़िकल्ट। तो देखिए डिफ़िकल्ट का मतलब होता है कठिन, प्रॉब्लमेटिक का मतलब होता है प्रॉब्लम उत्पन्न करने वाला, ठीक है, जो कि इससे कोई मतलब नहीं है उसका। कन्वीनियंट का मतलब होता है सुविधाजनक, ठीक है, इसका मतलब होता है अजीब या असुविधाजनक, और कन्वीनियंट का मतलब होता है सुविधाजनक। तो इसका जो ऑकवर्ड का जो विलोम शब्द है वो है ऑप्शन नंबर टू, यहाँ पे कन्वीनियंट, ठीक है। अगले प्रश्न को देख लेते हैं। Choose the correct meaning of the following item. Choose the correct meaning of the following item. To get away with. To get away with का मीनिंग क्या होता है? टू गेट अवे विथ का मीनिंग होता है किसी के साथ जाना, किसी के साथ चले जाना, ठीक है, या किसी के साथ अलग हो जाना। तो इसका अब यहाँ पे ऑप्शंस में देख लेते हैं। टू एस्केप फ्रॉम समथिंग, किसी से अलग हो जाना। टू फिनिश एन असाइनमेंट, किसी असाइनमेंट को पूरा करना, ठीक है। To go to unknown place, किसी अननोन प्लेस पे जाना। To go away from home, घर से दूर चले जाना, घर से जाना, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे टू एस्केप फ्रॉम समथिंग, किसी से अलग होना या किसी से किसी के साथ अलग होना। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। अगला प्रश्न है, select the option that can be used as one word substitute for the given group of words. A person who is excessively conceited and self absorbed, वह व्यक्ति जो अत्यधिक, इसको प्राउडी कहते हैं, ठीक है, प्राउडी या सेल्फ एब्जॉर्ब्ड, जो कि खुद के बारे में ही ज़्यादा वो सोचता है, मतलब आ, हम कुल मिला के इनको इस पूरे इस सेंटेंस को हम ये बोल सकते हैं कि वह व्यक्ति जो अधिक घमंडी हो, उसके लिए एक वर्ड में क्या होगा, यहाँ पे वन वर्ड में वन वर्ड सब्स्टिट्यूट क्या होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो वन है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है, ईगोटिस्ट। अगला प्रश्न देखते हैं, select the antonym of the given word. Urge, urge का मतलब होता है प्रबल इच्छा, ठीक है, क्या होता है? प्रबल इच्छा। अब यहाँ पे प्रबल इच्छा का यहाँ एंटोनिम बताना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर वन जो है करेक्ट आंसर है, डिटर यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ठीक है। प्रबल इच्छा का मतलब है दुर्बल इच्छा, यहाँ पे उल्टा, ठीक है, डिटर यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।